एक समय की बात है जब एक शहर में अंकित नाम का एक लड़का रहता था। उसका बस एक शौक था नई नई लड़कियों के साथ घूमना। वो हमेशा अपनी चिकनी चुपड़ी बातों में एक नई लड़की को फंसाता और फिर उसके साथ टाइम पास करके उसे छोड़ देता। उसको ये सब करने में अपनी बड़ी शान महसूस होती थी। वो हमेशा अपने दोस्तों को बड़े गर्व के साथ ये सब बातें बताता था। एक दिन की बात है जब अंकित और उसके दोस्त कॉलेज कैंटीन में बैठे होते हैं, तभी वहाँ एक बड़ी ही खूबसूरत पर बड़ी सीधी साधी और सिंपल सी लड़की आती है।
वाह यार, देख तो कितनी सुंदर लड़की है।
हाँ सुंदर तो है पर मेरे टाइप की नहीं है।
अबे ये बोल कि तू उसके टाइप का नहीं है। ये लड़की किसी लड़के से बात भी नहीं करती है। बात करना तो दूर, किसी को देखना भी पसंद नहीं करती।
मुझे कोई भी लड़की मना नहीं करती, समझा?
पर ये तो पक्का करेगी।
तो रुक, मैं अभी आता हूँ।
अंकित उठकर उस लड़की के पास जाता है और उससे बोलता है,
हेलो, मेरा नाम अंकित है। तुम मुझे जानती तो होगी ही। क्यों नहीं जानोगी? पूरे कॉलेज में फ़ेमस हूँ मैं।
ऐसा क्या किया है तुमने जो तुम पूरे कॉलेज में फ़ेमस हो? मैंने तो नहीं सुना कभी तुम्हारे बारे में। तुम हो कौन जो मैं तुमको जानूं? मेरा रास्ता छोड़ो, मेरी क्लास है। मैं कॉलेज में पढ़ने आती हूँ, समझे? इतना कहकर प्रिया वहाँ से चली जाती है और अंकित के दोस्त उस पर हंसने लगते हैं।
मैंने तो पहले ही कहा था, पर तुझे तो अपनी बेइज्जती करवानी थी ना। अब हो गई तसल्ली। <laughs>
इसको तो मैं बताऊँगा। एक महीने के अंदर अंदर ये लड़की अगर मेरे साथ यहाँ इसी टेबल पर नहीं बैठी मिली तो मेरा नाम भी अंकित नहीं। हाँ।
बस अब अंकित प्रिया के ऊपर नज़र रखने लगता है। वो जहाँ जहाँ जाती, वो उससे पहले वहाँ पहुँच जाता। कॉलेज के बाद प्रिया अपने घर जा रही होती है कि तभी उसे एक रिक्शे वाले के साथ अंकित खड़ा हुआ मिलता है। अंकित के जाने के बाद वो रिक्शे वाले से पूछती है कि वो यहाँ क्या कर रहा था तो रिक्शे वाला उसे बताता है।
मैडम, अभी कुछ बदमाश लड़के मेरे पैसे छीन कर भाग गए। तभी ये भैया आए और उनको पकड़ने की खूब कोशिश की। वो तो निकल गए, पर भैया ने मुझे दो हज़ार रुपए दिए। आज मेरे घर खाने को राशन भी नहीं था। भैया तो आज मेरे लिए भगवान बनकर आए।
प्रिया ये सुनकर घर चली जाती है। अगले दिन उसके कॉलेज की छुट्टी होती है, इसलिए वो हमेशा की तरह मंदिर जाती है। मंदिर में प्रिया को फिर से अंकित दिखता है, जो गरीब लोगों को खाना खिला रहा होता है। प्रिया तो ऐसे देख बिल्कुल हैरानी रह जाती है। ये लड़का तो वही है जो कॉलेज में मेरे साथ बदतमीजी कर रहा था। सच में यकीन ही नहीं होता मुझे तो। अब।